दोस्तों ने हो जया और आज हम वॉलीबॉल के बारी में जानेंगे वॉलीबॉल कोट 18 x 9 मीटर्स का होटा है जो दो हाफ्स में पाटा जाता है पीचों पीच एक मीटर वाइन नेट लगाए जाती है जिसके लबाए 10 मीटर्स होती है और उजाई बेन के लिए 2.43 मीटर्स और विमेन के लिए 2.24 मीटर्स होती है कोट में खिलाडी इस तरह से खड़े होते हैं सेंटर, राइट साइड अटाकर, काउंटर अटाकर, यूरिवर्सल, सेंटर रॉकर और लिवेरो बाइबॉल स्किल्स को दिखाने के लिए पासिंग, सेटिंग, स्पाइकिंग, लॉकिंग, देगिंग और सर्विंग जैसी टेक्निक्स बहुत ज़रूरी है इस खेल में अपने हाटों का इस्तमाल करते हुए बॉल को लेट के उपर से अपने विरूधी टीम की तरफ उचारना होता है विरूधी टीम को उसी तरह बॉल को वापस करने से पहले उसे अपनी तरफ पाउंस होने से रोकना होता है हर टीम में छे प्लेस होते हैं जिनमें सिर्फ तीन अटैक लाइन से पहले और बाकी टीम उनके पीछे खड़े रहते हैं टीम एक पॉइंट तब स्कोर करती है जब वो बॉल को संबंदा पूर्वत विरोधी के कोट में गिरा देती है या विरोधी टीम कोई फॉल्ट करती है बॉल को विरोधी कोट में पहुचाने के लिए हर टीम बॉल को तीन बार पास कर सकती है तीसरी बार में बॉल विरोधी टीम की तरफ पूरी चाहिए नहीं तो फाउल माना जाता है सेट वो टीम जीतती है जो कम से कम दो पॉइंट्स की लीड के साथ पहले 25 पॉइंट्स स्कोर कर लेती है जो टीम तीन सेट्स जीत लेती है वो विनर बाने जाती है वॉले बॉल में कुछ पेनल्टीज होती है जैसे सर्फ करते वक्त लाइन पर या उसके आगे पैर रखना बॉल को नेट के उपर से साफ तरीके से सर्फ ना कर पाना बॉल को गलत ढंक से हिट करना खेल के दौरा किसी भी शरीर के हिस्से को नेट से जूना मना है चाहें आप कितनी दी अच्छे खेलारी हो सुरक्षा नियम जरूरी है उचित दखीक अस्तमाल करते हुए अपने टीम के खेलारियों पर नज़र रखनी चाहिए और बॉल को खेलने से पहले कॉल करनी चाहिए ताकि दूसरे खेलारी आपस में तकराना जाए तो आओ इस exciting और explosive action वाले गेम को खेलने के लिए तयार हो जाओ